मिशन मेरिट के इस वीडियो में आपका स्वागत है। इसमें मॉडल टेस्ट पेपर हम Term 2 के लिए सोशल साइंस का कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे हिंदी प्लस इंग्लिश वर्जन में। तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है आपका, सारे के सारे जो है वन वर्ड के क्वेश्चन से एक एक मार्क्स के हैं और ये दस क्वेश्चन आएंगे आपके। यही सेम पैटर्न रहेगा, बोर्ड द्वारा जारी किया गया Term 2 के लिए और इसका pdf भी आप प्राप्त कर सकते हैं। इससे पहले हमने साइंस का सोल्यूशन करवा दिया है, इसका भी कंप्लीट सोल्यूशन करा दिया गया है जो आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं। 10th क्लास का साइंस का जो मॉडल पेपर आपके Term 2 का जारी किया गया था, इसको हमने कंप्लीट सॉल्व करवा दिया है। इसका भी आप pdf डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो स्क्रीन के एंड में जब आप पेपर जो आपका वीडियो खत्म होगा तो आपको लिंक मिल जाएगी, या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी आप लिंक पे जा सकते हैं डायरेक्ट, वहाँ पे लिंक दी गई है। हम यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है इसमें आपको बताना है फर्स्ट न्यूज़पेपर ऑफ इंडिया, यानी भारत का हिंदुस्तानी अखबार कौन सा है जो पहला माना जाता है, तो उसको हम बोलते हैं बंगाल गैजेट के नाम से। तो हिंदी प्लस इंग्लिश वर्जन में इस सोल्यूशन को देखेंगे तो यहाँ पे बंगाल गैजेट जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं बंगाल गैजेट को। और इसके जो राइटर हैं वो है जेम्स एगस्टस हिस्की, और इसको जो प्रकाशन वर्ष था ये भी आपको याद रखना है ताकि आपको जब क्वेश्चन में पूछे तो आपको पता होना चाहिए, वो था आपका उनतीस जनवरी सत्रह सौ अस्सी में। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है आपको कुशनवासी किसे कहते हैं, तो कुशनवासी जो हैं वो हाथ से बड़े ही सुगठित और सुंदर अक्षरों में लिखे जाने वाली कलात्मक लिखाई को कहा जाता था। ठीक है, तो यहाँ पे called the artistic written writing written by hand in well formed and beautiful letters, तो ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इसे पूछा गया प्रथम विश्व युद्ध जो है प्रारंभ कब हुआ था, तो सभी को पता है ये प्रथम विश्व युद्ध जो है अट्ठाईस जुलाई को प्रारंभ हुआ था, तो अट्ठाईस जुलाई आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन साथ साथ में आपको बताना पड़ेगा सन कौन सा था, तो उन्नीस सौ चौदह। ठीक है, ये समाप्त कब हुआ था, कब से कब तक चला था, तो ये ग्यारह नवंबर को जो है उन्नीस सौ अट्ठारह में इसको समाप्त किया। काफ़ी लंबा चला था, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, ये समाप्त है आपका, एंड हो गया था और ये आपका शुरू हुआ। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करें तो यहाँ पूछा गया name of two factors which improve the economy of India. तो दो फैक्टर कौन से हैं, तो एक तो आपका संचार है, संचार आप लिख दोगे, हम बोलते हैं कम्युनिकेशन, और दूसरा हो गया आपका ट्रांसपोर्ट। और इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट, इसमें पूछा गया state full form of SAIL, SAIL का आपको पूरा नाम बताना है, तो इसका होता है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया। आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है, आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है और सब कुछ अच्छे तरह से पढ़ना है। हो जाएगा स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, और इसमें लिमिटेड भी आपको लिखना, लिमिटेड को शॉर्ट फॉर्म में लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। Steel authority of India limited जो है इसका फुल फॉर्म होता है, इसको हम इंग्लिश में लिखेंगे तो इस तरह से लिख देंगे स्टील लिमिटेड। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट इसमें पूछा गया छठा question, write the name of private and public investment. तो आपको निजी और सार्वजनिक निवेश के मिश्रण को क्या कहते हैं ये बताना है आपको। तो उसको हम क्या बोलते हैं, जॉइंट इन्वेस्टमेंट, इसको बोलते हैं संयुक्त निवेश। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है write the name of agency which solves the dispute of power in state and government. केंद्र तथा राज्य सरकारों में शक्ति के, शक्तियों के बंटवारे संबंधी विवाद को कौन हल करता है? तो सभी को अच्छे तरह से पता है कि इसका आंसर हो जाएगा आपका सुप्रीम कोर्ट। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं इसका आंसर, ये सुप्रीम कोर्ट हो जाएगा, इसको हम बोलते हैं उच्चतम न्यायालय। ठीक है, अब आपका नेक्स्ट जो पार्ट है उसकी बात करें इसमें, तो यहाँ पे आठ नंबर क्या पूछ रहा है, write the name of the first president of India. तो वो थे हमारे राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें आपसे पूछा गया where is headquarter of World Trade Organization. तो विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय जो है जिनेवा में है। ठीक है, बस इतना ही आपको लिखना है, सारे आंसर्स के आपको पूरे नंबर मिलेंगे, इसमें आपको घबराने वाली बात नहीं है। ठीक है, तो ये हो गया जिनेवा। और ये जो है आपका कहाँ पर है, तो ये स्विट्जरलैंड में है, आपको ये भी ध्यान रखना है। उसके बाद आप नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें क्या पूछा गया है, when did come to killer tsunami, यानी कि विश्व विनाशकारी जो सुनामी आई थी वो कब आई थी? तो वो आई थी 26 दिसंबर को 2004 में। ठीक है, और ये थी थाईलैंड के पार्ट में और जो है अंडमान निकोबार एरिया में। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे क्या पूछा गया है, यहाँ पे आ जाइए। यहाँ पे आपके जो पाँच प्रश्न हैं ये सारे के सारे एमसीक्यू वाले आएँगे, तो इसमें पाँच नंबर आपको एमसीक्यू के मिलेंगे, इसमें ऑप्शन आपको मिलेंगे। पहला जो क्वेश्चन है, in which year the book of the dawn of century published. तो यहाँ पर जो है नई सदी के उद्योग के उद्देश्य उदय, यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन ऐसे लेकर नई नई सदी के उदय की किताब किस वर्ष प्रकाशित हुई थी, इस तरह से इसको लिखना चाहिए था। तो इसका आंसर हो जाएगा 1900 में। ठीक है, 1900 में जो है संगीत की ये किताब जो है प्रकाशित की गई थी और उसकी जिल्द पे लिखा हुआ था नई सुदय, नई सदी का उदय। तो ये 1900 जो है इसका 1900 राइट आंसर हो जाएगा। तो आज जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया फादर ऑफ गुटेनबर्ग वाज, तो गुटेनबर्ग के पिता क्या थे? तो वो एक व्यापारी थे, बिजनेसमैन थे। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट जो है इसमें क्या पूछा गया है, which one of the following is a rabi crop. तो जो है चना आपका रबी क्रॉप होता है, सभी को क्रॉप तो याद होंगे, रबी के, खरीफ के। ठीक है, तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका founder of Bahujan Samaj party was, तो कौन थे? तो वो थे कांशीराम। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, कांशीराम जो है बहुजन समाजवादी पार्टी के संस्थापक थे। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पूछा गया राष्ट्रीय कैडेट कोर की स्थापना कब की गई? की गई थी 1948 में। तो national cadet corps established in 1948 और डेट आपको याद रखनी है तो आप रख सकते हैं 16 अप्रैल को।
1948 को जो है इसकी स्थापना की, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पर आपको कॉलम्स को मैच करना है यहाँ पर, जो कि आपका कंपोजिटर क्या होते हैं, ठीक है। यहाँ पे सारे के सारे ऑप्शन आप देख सकते हैं ए टू बी। तो कंपोजिटर हो जाएगा आपका। उसके अलावा जो है यहाँ पे कंपोजिटर जो है वो क्या होता है, the person who composes text, तो ये आपका आंसर इससे मैच हो जाएगा, ठीक है। अगर हम इसको बाई एरो मैच करें तो कैसे हो जाएगा आपका। और इसके बाद में गैली क्या थी आपकी, तो ये गैली जो है एक मेटल फ्रेम थी, ठीक है। और फायर यूज़ क्या हो जाएगा आपका, इलेक्ट्रिक बल्ब में फ्यूज़ वायर। और चेयरमैन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका doctor Rajendra Prasad. Cyclone of Tamil Nadu जो है वो आया था आपका 1977 में। और गैली मैंने बता दिया मेटल फ्रेम है आपका। तो इस तरह से ये पांचों को मैच कर दोगे तो आपके आंसर में यहाँ से पाँच नंबर मिल जाएंगे। सीधे सीधे आपको पाँच नंबर यहाँ से एक ही क्वेश्चन में पाँच नंबर आपको मिलने हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। हर मतलब आप मैच करोगे उसके सही आंसर के, सही राइट आंसर के सही आपको एक नंबर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर भी आप इसको मैच कर सकते हो। कंपोजिटर जो है आपका क्या है, जो सफाई करने वाला व्यक्ति है वो कहलाएगा। गैली क्या है, धातुई फ्रेम है। फ्यूज तार आपका विद्युत बल्ब में। और संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और तमिलनाडु का चक्रवात उन्नीस सौ सतहत्तर। इसके बाद है आपका पार्ट बी। पार्ट बी जो है अब इसमें क्वेश्चन जो है रिटर्न आपको लिखने होंगे। और मैंने जैसा आपको बताया अगर pdf आपको चाहिए तो इस pdf को जो है ANSWER Pdf को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए लिंक हमने दे रखी है, तो वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। उस लिंक से आप जो है डाउनलोड कर लेंगे, या फिर अगर इस वीडियो के एंड में, वीडियो के एंड में भी मिल जाएगी आपको। वीडियो जैसे खत्म होगा स्क्रीन के ऊपर इतना बड़ा एक लिंक का बॉक्स बना हुआ आएगा, उस पर टच करके आप डाउनलोड कर सकते हो। तो वीडियो के एंड में भी आ जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया उसकी बात करते हैं। तो यहाँ पे जो पूछा गया क्वेश्चन, सबसे पहले ध्यान रखना, Martin Luther was in favour of print and spoke out in praise of it. तो मार्टिन लूथर जो है, लूथर था वो मुद्रण के पक्ष में था, यानी मुद्रण का मतलब होता है प्रिंट करना, ठीक है। जो भी हम अखबार प्रिंट करते हैं वो सारा मुद्रण कहलाता है। तो इसकी प्रशंसा भी की, ये आपको बताना है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा आंसर इसका। मार्टिन लूथर ने रोम कैथोलिक चर्च की जो आलोचना की थी वह प्रिंट के जरिए ही जनमानस यानी कि सामान्य आदमी तक जो है बड़े हिस्से तक पहुंच पाई थी। इसलिए मार्टिन लूथर जो है लूथर जो है मुद्रण के पक्ष में था और उसने इसे इसकी जो है खुलेआम खुले आम जो है प्रशंसा की थी और मुद्रण ईश्वर की ही महानतम देन है ये भी इसने कहा था इस स्टेटमेंट में। इसीलिए हम कह सकते हैं कि उसने इसके इसकी प्रशंसा भी की थी और इसके पक्ष में भी था। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। इसको मैंने यहाँ पे इंग्लिश में भी लिखा है, ठीक है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर बात करें तो Martin Luther's criticism of the Roman Catholic Church reached a large section of the public only through the print, और therefore Martin Luther was in favor of printing and he openly praised it and said printing is the greatest gift of God. तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया state any three merits of roadways. तीन पूछे हैं तो तीन आपको बताने हैं। यहाँ पे ध्यान रखना है। पहला जो आपको बात, यहाँ पे जो क्वेश्चन हैं इसमें बोला गया है निम्नलिखित में से किन्हीं चार प्रश्नों के आपको उत्तर देने हैं। तो आपको मिलेंगे छह क्वेश्चंस, लेकिन उसमें से करने आपको चार ही प्रश्न है, ये ध्यान रखना है, ये मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है। और यहाँ पे आपको जो चार प्रश्न आप करोगे वो दो दो नंबर के आंसर के हिसाब से मिलेंगे, आठ नंबर यहाँ से आप प्राप्त करोगे।
तो यहाँ पर जो है आपको सड़क परिवहन की तीन गुण जो है आपको बता देने हैं। तो पहला गुण जो है आप क्या बता सकते हो इसमें, सड़क जो है उबड़ खाबड़ धरातल और पर्वतों पर भी बनाई जा सकती है, ये इसकी खासियत है। सड़क परिवहन जो अपेक्षाकृत कम व्यक्तियों, कम दूरी और कम वस्तुओं के परिवहन में जो है कम खर्चीला होता है, शॉर्ट डिस्टेंस के लिए सही रहता है। इसमें थर्ड पार्ट में अगर आप बताना चाहो तो सड़क परिवहन के माध्यम से घर घर सेवाएं आसानी से उपलब्ध होती हैं तथा सामान उतारने और चढ़ाने की लागत भी अपेक्षाकृत कम होती है। इसके अलावा चौथा ऑप्शन भी आप बता सकते हो, रेलवे लाइन की अपेक्षा सड़कों का निर्माण में कम खर्च आता है। तो ये आप चार यहाँ पे गुण बता दिए हमने, यहाँ पे तीन आपसे पूछे गए हैं, तो जितने नंबर के पूछे जाएँ उतने नंबर के आपको गुण उतने बताने हैं। जैसे कि आपका यहाँ पर जो है हमने अगर इस क्वेश्चन का आंसर देना है तो हम केवल तीन गुण कोई भी लिख देंगे अपनी मर्जी से। तो यहाँ पे जो है ये आप, आपके रफ रफ ट्रेन और माउंटेन्स पे जो है इसको बुल्ट किया जा सकता है। उसके अलावा जो है ये इसका ट्रांसपोर्टेशन जो कॉस्ट है वो बहुत ही लेस एक्सपेंसिव माना जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो अगर कम आदमी जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं। अब रेलगाड़ी दस आदमियों को चलाओ, दस आदमियों के लिए चलाओगे तो बहुत बड़ी नुकसान हो जाएगी, लेकिन वहीं पे बस चलाओगे या कोई भी ट्रांसपोर्ट छोटा चलाओगे तो उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, और छोटे डिस्टेंस के लिए भी आप जा सकते हो उससे, और कम सामान है तो भी आपके लिए हेल्पफुल रहता है, और door to door service provide करता है, ठीक है, आराम से अवेलेबल होता है रोड ट्रांसपोर्ट, ठीक है, और इसका हैंडलिंग और कॉस्टिंग गुड भी जो है बहुतों से कम होता है, जो भी ट्रांसपोर्ट अदर हैं, जैसे आपका रेलवे हो गया फिर एयर हो गया। उसके अलावा जो है इसका कॉस्ट जो है लो लेस होता है अगर हम रेल के बजाय रोड्स बनाएं तो। बस ये आपको समझाना है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज़ द मैन्युफैक्चरिंग, तो यानी कि विनिर्माण क्या होता है। तो जब कच्चे माल को मूल्यवान उत्पाद में या मूल्यवान वस्तु में बना करके अधिक मात्रा में वस्तुओं का जो है उत्पादन किया जाता है तो उसे ही हम विनिर्माण कहते हैं। इसको हम इंग्लिश में भी देख सकते हैं, when goods are produced in large quantities by converting raw materials into valuable products, the process is called manufacturing. तो नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें आपसे क्या पूछा गया चौथा, state how caste and qualities are still continuing in India, यानी कि बताना है आपको भारत में किस तरह अभी भी जातिगत असमानताएं विद्यमान हैं या जारी हैं। तो यहाँ पर जो है संविधान में जातिगत भेदभाव का खंडन किया गया है और जातिगत अन्यायों को समाप्त करने पर बल भी दिया गया है, परंतु फिर भी आज के समय में भारत में जाति प्रथा समाप्त नहीं हुई है और छुआ छुआ छुआछात की प्रथा आज भी जीवित है। आज भी एक जाति के लोग दूसरी जाति में विवाह नहीं करते हैं, साथ ही साथ मतलब अभी थोड़ा थोड़ा अभी फैला हुआ है लेकिन पूर्ण रूप से नहीं है, तो आज भी नहीं करते हैं और ना ही एक साथ बैठ करके भोजन करते हैं, ना ही मेल मिलाप करते हैं। गोत्र व्यवस्था आज भी मौजूद है। जिन जातियों को पहले शिक्षा से वंचित रखा गया था उनके सदस्य आज भी संवैधानिक तौर पर जो है पिछड़े ही हैं और आज भी जाति आर्थिक हैसियत के आधार आधार को जो है निर्धारित करती है कि मतलब जाति से ये वो जाति है तो ये इतना पैसे वाला होगा, ये मतलब महत्वपूर्ण भूमिका यहाँ पे निभा निभाती है। अतः कहा जा सकता है कि भारत में अभी भी जातिगत असमानताएं जारी हैं। तो इस तरह से आप क्वेश्चन का आंसर दोगे तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। ये जो आपने यहाँ पे आंसर देखा है, ये जैसे टॉपर्स लिखते हैं, टॉपर्स कैसे बनते हैं, क्या रीजन है कि वो टॉपर्स क्या लिखते होंगे, ऐसा कुछ खास लिखते हैं, बड़ा चौड़ा लिखते हैं और या फिर क्या लिखते हैं, तो यहाँ पर आपको जो आंसर्स बताए जा रहे हैं इसी हिसाब से आपको लिखना है, इससे कम ज़्यादा ना करें। यहाँ पर उसको इंग्लिश में समझाया गया है। The Constitution has denied caste discrimination and emphasizes on ending the caste injustice, but still the caste system has not ended in India today. The practice of untouchability is still alive today.
Even today people of one caste do not marry in another caste nor they sit together for food other reconciliation. The gotra यानी कि tribes system still exist today और the members of those caste who were earlier uh, deprived of education are still constitutionally backward. Even today caste plays a very important role in determining uh, economic status. Therefore it can said that caste inequalities still continue in India. तो यही हमें बताना था। तो जो नेक्स्ट पार्ट है, how would flexibility in labour law help companies. तो श्रम कानूनों में लचीलापन कंपनियों को कैसे मदद करेगा ये आपको बताना है। तो श्रम कानूनों में लचीलेपन से कंपनियों को प्रतिस्पर्धी और प्रगतिशील बनने में मदद मिले मदद मिलेगी। और श्रम कानूनों में लचीलापन से बहुराष्ट्रीय कंपनी जिसको एमएनसीज बोलते हैं किसी देश में निवेश करेंगी, जिससे नए उद्योग स्थापित होंगे, नए रोजगारों का सृजन होगा तथा साथ ही इन उद्योगों को कच्चे माल की आपूर्ति करने वाली स्थानीय कंपनियों को का विस्तार भी होगा और उत्पादन प्रक्रिया का आधुनिकीकरण भी होगा। और श्रम कानूनों में लचीलेपन लचीलेपन के बाद अनेक भारतीय कंपनियों को लाभ भी हुआ है। इन कंपनियों ने अपने उत्पाद मानकों को ऊंचा उठाया यानी क्वालिटी इंप्रूव करी है और साथ ही साथ कुछ ने विदेशी कंपनियों के साथ सफलतापूर्वक सहयोग करके लाभ भी अर्जित किया है। तो यहाँ पे आप फ्लेक्सिबिलिटी के बारे में यहाँ पे समझा सकते हैं। Flexibility in labour laws will help companies in being competitive and progressive. Multinational companies will invest, इसको आप एमएनसी भी लिख सकते हो शॉर्ट फॉर्म में एमएनसीज, ठीक है, तो इस तरह से लिख सकते हो। ड्यू टू विच, जिससे आपका टाइम बचेगा, due to which new industries will be established और new jobs will be created as well as the local company supplying raw materials to these industries will expand and the production process will also be uh, modernized. Many Indian companies benefited after the flexibility in labor laws. These companies raised their productivity standards or some have successfully collaborated with foreign companies to make a profit. तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसकी बात करें तो यहाँ पे आपसे पूछा गया लिस्ट आउट, यहाँ पे छह क्वेश्चन थे, छह में से आपको चार ही करने थे, ये छह क्वेश्चन आप देख लीजिए। List out four members of the disaster management committee at the district level. तो देखो डिजास्टर मैनेजमेंट कमेटी यानी कि आपका जिला स्तर पर आपदा प्रबंधन समिति के चार सदस्यों के नाम लिखने हैं। तो ये चार सदस्य फिक्स नहीं होते हैं, हर बार इनका ट्रांसफर, हर साल इनका ट्रांसफर होता रहता है। तो इन सदस्यों का नाम लिख करके आप जो है इसके, इसका आंसर नहीं दे सकते। तो यहाँ पे जो है आपको एजेंसियों का नाम लिखना है जिसमें सदस्य काम करते हैं। तो हम कह सकते हैं इसमें आपका जो है सबसे पहले तो जिला मजिस्ट्रेट आ जाएगा। तो अब मजिस्ट्रेट कोई भी हो सकता है क्योंकि मजिस्ट्रेट भी आपके चेंज होते रहते हैं, हर साल होते हैं, कुछ कई सालों बाद होते हैं। स्वास्थ्य विभाग आ जाता है और सिंचाई विभाग आता है और आपका पशु चिकित्सा विभाग आ जाएगा, जल और स्वच्छता विभाग, पुलिस है, अग्निशमन सेवा है, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठनों के प्रतिनिधि भी इसमें शामिल होते हैं। तो उस आदमी का नाम नहीं लिखेंगे जहाँ पे इसने लिखा ना सदस्यों के नाम, तो सदस्यों के नाम आपको नहीं लिखना है, उस संस्था का नाम लिखना है। तो यहाँ पे जो है members of disaster management committee कौन कौन से हो जाएंगे, इसमें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो मैंने आपको बताया था, ऑफिशियल्स ऑफ हेल्थ डिपार्टमेंट, इरिगेशन डिपार्टमेंट आ जाएगा और वेटनरी डिपार्टमेंट आ जाएगा, पशु विभाग और डिपार्टमेंट ऑफ वाटर भी आ जाएगा, सैनिटेशन भी आ जाएगा, पुलिस आ जाएंगे, फायर सर्विसेज आ जाएंगे, रिप्रेजेंटेटिव जो है नेशनल एंड इंटरनेशनल एनजीओ के वो भी इसमें शामिल होते हैं। तो आपको कोई भी पांच बताने हैं, इसमें तो हमने बहुत सारे बता दिए हैं। अब जो अगला क्वेश्चन है इसमें आपको बताने कितने हैं, ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है आपको चार करने हैं। चार क्वेश्चन के आपको कितने मार्क्स मिलेंगे, बारह मार्क्स मिलेंगे, यानी कि तीन करने पे चार चार तीन नंबर के चार क्वेश्चन हैं आपके, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, पहला ये है, दूसरा ये, फिर तीसरा, चौथा। तो चारों क्वेश्चन को देखते हैं जिसमें हमें तीन तीन नंबर मिलेंगे, कैसे लिखना है इसको। तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन पूछेगा, निम्नलिखित में से किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नहीं हम, हाँ ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है निम्नलिखित में से किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर ही देने हैं, आपको ध्यान रखना है कि चार लिखा है, आप पता चला कि आप छह के आंसर दे रहे हो तो चार प्रश्नों के उत्तर दोगे, एक प्रश्न जो है आपका तीन नंबर देगा, आपको तीन नंबर मिलने वाला है इससे। सूरत बंदरगाह बंदरगाह जो है अठारहवीं सदी के अंत तक एक हाशिए पर आ पहुंचा था, इसको हमें बताना है कि वो डिक्लाइन होने वाला था, यानी खत्म होने वाला था एटीन सेंचुरी में। क्यों हुआ था, क्या हुआ था, इसका रीजन हम डिस्कस करने वाले हैं। औपनिवेशिक काल में जो है सूरत एक महत्वपूर्ण बंदरगाह था, जहां से पश्चिमी एशिया के साथ होने वाला व्यापार काफी समृद्ध था, अच्छे से होता था। और तेजी से बदलती परिस्थिति, जब ईस्ट इंडिया मतलब जैसे जैसे साधन बढ़ते गए और ईस्ट इंडिया ने अपने पैर फैलाना शुरू किया तो परिस्थितियां भी बदली। तो उसमें क्या हुआ, परिस्थितियों में ईस्ट इंडिया कंपनी ने कई अन्य शहरों में अपना व्यापार केंद्र जो है विकसित कर लिया। जिस कर्जे से व्यापार चलता था यहाँ पर, कहाँ पर, इस बंदरगाह पे, तो वहाँ का जो चलता था वहाँ भी वो भी खत्म होने लगा जिस कर्जे जिस कर्जे से। और धीरे धीरे जो स्थानीय बैंक थे जो कर्जों के हिसाब से चलते थे, जिनका मतलब बस चलता था कि चलो कर्जा देंगे तो हम कमाएंगे, तो वो भी क्या हो गए, दिवालिया हो गए। और सत्रहवीं शताब्दी के आखिरी सालों में सूरत जो बंदरगाह जो है वो वहाँ पे होने वाला जो व्यापार है ना वो बहुत ज़्यादा घट करके एक पॉइंट छः करोड़ रुपए हो गया। और जाने के बाद में और थोड़ा सत्रहवीं शताब्दी की स्टार्टिंग में तो एक एक पॉइंट छः करोड़ था, और 1740 में यानी कि 40 साल बाद, सत्रहवीं शताब्दी के 40 वर्षों बाद के दशक तक जो है ये गिर करके केवल 30 लाख रुपए हो गया। देखो डेढ़ करोड़ मिलता था वो 30 लाख मिलने लगा। इस प्रकार 1750 तक आते आते जो है भारतीय सौ, जो सौदागर थे उनके नियंत्रण में ये रहता था जो बंदरगाह, वो नेटवर्क पूरा का पूरा टूट गया। और कलकत्ता और मुंबई जैसे नए जो है बंदरगाह स्थापित हुए, यानी कि औद्योगिक केंद्र स्थापित हुए, और इसके कारण जो है सूरत का व्यापार जो है पूरी तरह से प्रभावित हो गया और अठारहवीं सदी के अंत में आते आते जो है सूरत बंदरगाह हाशिए तक पहुंच गया। तो इस तरह से आप अच्छे तरह से क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे। हमारे पास जो आंसर आप देखेंगे वो बहुत ही डिटेल में, बहुत ही सोच समझ के बनाया जाता है, ताकि जो बच्चे लिखने वाले हैं उनको कम से कम समझ में आए कि उनको लिखना क्या है। ये चीज़ हमें यहाँ पे देते हैं। इसका pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं, जैसा मैं बता चुका हूँ। तो pdf डाउनलोड करने के लिए आप जो है सीधे सीधे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, इसी वीडियो के एंड में भी लिंक मिलेगी, उस पर टच करके भी डाउनलोड कर सकते हो, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, पहली लिंक, उससे भी डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको कोई भी समस्या है तो कमेंट सेक्शन में आप डिमांड कर सकते हो, लिंक की, वीडियो की या फिर डाउनलोड सेक्शन की, आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो है during the colonial period Surat was an important port from where trade with West Asia was very prosperous. In rapidly changing circumstances, the East India Company had developed its center of trade in many other cities. The loan with which business used to run, जिस लोन से जो है बिजनेस चलता था, also started ending, वो भी खत्म होने लगा। Gradually the local bankers went bankrupt. The total value of trade through the Surat port in the last year of 17th century was sixteen one point six, ठीक है, 1.6 मिलियन रुपीस।
By the 1740 it fallen only 30 lakh rupees. Thus by the 1750 the network under the control of Indian merchants broke up and Calcutta and Bombay emerged as a new industrial centers. Due to this, Surat trade was badly affected by the end of the 18th century. 1750 तक तो इसकी ये स्थिति थी, तो 18वीं शताब्दी तक तो आते आते क्या हो गया, ये डिक्लाइन हो गया। बस यही हमें बताना था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। Why do you think the solar energy has a bright future in India? Bharat में सौर ऊर्जा का भविष्य उज्जवल क्यों है, ये हमें बताना है। तो सौर ऊर्जा सूर्य के प्रकाश से उत्पन्न होने वाली ऊर्जा का अक्षय स्रोत है, यानी कि कभी ना खत्म होने वाला स्रोत है। तो इसका जो है भारत में उज्जवल भविष्य है, क्योंकि भारत जो है ऐसा मौसम है, रखता है कि इसके पास जो है बारह के बारह महीने जो है सूरज को रोशनी जो है प्राप्त होती रहती है सूरज की। तो इसमें टेंशन लेने की बात नहीं, कभी कभार होता है एक दो महीने कम रोशनी आती है, बाकी हमेशा रोशनी आती है सूरज की। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि भारत एक उष्ण कटिबंधीय देश है, ठीक है, और सुदूर और ग्रामीण क्षेत्रों में सौर ऊर्जा तेजी से जो है लोकप्रिय भी हो, हो रही है। साथ ही साथ शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में सौर संयंत्र स्थापित करना भी आसान है। ग्रामीण क्षेत्रों में सोलर प्लांट लगा करके जलाऊ लकड़ी और उपलो जो गोबर से बनता है पर लोगों की निर्भरता को भी कम किया जा सकता है। उसके अलावा जो है यहाँ पे हम बता सकते हैं ऊर्जा, सौर ऊर्जा जो है लोकप्रिय हो रहा है क्योंकि इसका उपयोग जो है खाना पकाने के साथ साथ पानी गर्म करने और प्रकाश व्यवस्था यानी कि लाइट वाइट जलाने में भी काम हो रहा है। अब तो आप बैटरी वाले सोलर भी देखते ही हो जो थोड़ी देर दो तीन घंटे के लिए चलता है, हाथ वाला लैंप भी है, पहले टॉर्च भी आ रहे थे, अभी सब कुछ आता ही है। और अब तो घर की लाइटें एसी वगैरह सब पंखे चल सकते हैं, बस अपने ऊपर डिपेंड है कि अपने पास पैसे हैं तो सोलर भी लगवा लें, बस वो एक बार वन इन्वेस्टमेंट है, बट लाइफ टाइम आपको जो है अचीवमेंट मिलती है, पच्चीस साल की इसकी गारंटी रहती है। यह ऊर्जा का जो है नवीनीकरण स्रोत है, बिल्कुल आप जो है सूर्य ऊर्जा को खत्म नहीं कर सकते। तो ये सारे रीजन है, इनको आप बता सकते हैं। ये रीजन मैंने यहाँ पे बताया है जिसमें India is a tropical region country है, solar energy quickly gaining popularity in a remote and rural areas. It is easy to establish solar plant in urban and rural areas. By setting up solar plant in rural areas, dependence of the people of firewood और डंग केक्स जो गोबर की है उपले उस पर जो है रिड्यूस हो जा रहा है। It is also becoming popular as it is used for cooking, cooking के लिए भी यूज हो रहा है, हीटिंग के लिए, वाटर हीटिंग भी यूज कर रहे हैं हम, लाइटिंग के लिए भी यूज कर रहे हैं, इसलिए पॉपुलर है। और इट इज रीन्यूएबल, सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये है, ठीक है, एनर्जी है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the one beverage crop, ठीक है, स्पेसिफाई इट जियोग्राफिकल कंडीशन। एक पेय फसल का नाम बताना है, उसके अनुकूल परिस्थितियां बता देंगे। तो यहाँ पे चाय का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, चाय की खेती रोपण कृषि का एक उदाहरण है। यह सबसे महत्वपूर्ण पेय पदार्थ फसल बोल सकते हैं है। और चाय का पौधा जो है उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु में ह्यूमस और जीवांश युक्त गहरी मिट्टी, ध्यान रखना, सुगम जल निकास होना चाहिए, जल नहीं जमाना चाहिए, यानी कि ढलवां क्षेत्रों में जो है भली भांति उगाया जाता है। और चाय की झाड़ियों को उगाने के लिए जो वर्ष भर कोष्ण और नम रहित, नम और पाला रहित जलवायु की आवश्यकता होती है। और वर्ष भर समान रूप से होने वाली वर्षा की बौछारें इनकी कोमल पत्तियों के विकास में सहायक होती हैं। तो ये सारी अनुकूल परिस्थितियों के हमने जो है डिस्क्राइब कर दिया और पेयजल, पेय फसल का नाम भी बता दिया चाय। इस तरह से यहाँ पे बता सकते हैं cultivation, tea cultivation in is example of plantation agriculture, इसको प्लांट के तौर पे लगाया जाता है, जैसे पौधे हम लगाते हैं। It is also as also an important beverage crop then the sorry the Tea plant grows well in tropical and subtropical climates endowed with the deep and fertile, well-drained soil, rich in humus and organic matter. Or tea bushes require warm and moist, frost-free climate all through the year, frequently shower evenly, uh, evenly distribute over the year, ensures continuous growth of the tender leaves. ठीक है, तो ये जो है आप बोल सकते हैं इसकी सहायक जो पत्तियां होती हैं, ठीक है ना, नवी पत्तियां होती हैं, उनको जो है आसानी से उगाने में मदद करता है। इसके बाद जो चौथा प्रश्न पूछा गया है इसी पार्ट का, आपको कोई चार ही क्वेश्चंस करने हैं छह में से, ठीक है। How does democracy produce an unaccountable responsive and legitimate government. तो लोकतंत्र किस तरह से उत्तरदायी, जिम्मेदार और वैध सरकार का जो है गठन करता है, ये आपको बताना है। तो आसानी से हम बता सकते हैं, लोकतंत्र जो है निम्नलिखित प्रकार से उत्तरदायी और जिम्मेवार और वैध सरकार का गठन करता है। पहला जो हम उत्तरदायी बता देंगे, लोकतंत्र में जो है जनता स्वयं एक उत्तरदायी सरकार का चुनाव करती है, इस प्रकार वह जनता के प्रति जवाबदेह और उत्तरदायी होता है और लोकतंत्र में चुनाव नियमित, स्वच्छ और स्वतंत्र तरीके से संपन्न होते हैं। दूसरा जो है जिम्मेवार सरकार का गठन, तो इसमें जो है लोकतंत्र में सरकार अपने देश के प्रति जिम्मेवार होती है और सरकार से उम्मीद की जाती है कि वे अपना कार्य जिम्मेवारी से करेंगे और जनता लोकतंत्र में सरकार से काम काज संबंधी जानकारी प्राप्त कर सकती है और विरोधी दल जो है सरकार की आलोचना करते हैं, जिससे सरकार की नीतियों का यानी कि उनका पर्दाफाश करने का काम करते हैं, ठीक है, कार्यों का जो है पर्दाफाश या पारदर्शिता करते हैं और जिम्मेदार जो है सरकार का एक गठन हो जाता है, फिर अपनी मनमानी वो नहीं कर सकते। वैध सरकार का गठन किस प्रकार होता है, तो लोकतंत्र में वैधानिक सरकार भी होती है जिसे वैध सरकार बोलते हैं। जैसे कि जैसे ही कोई सरकार अल्पमत में आती है उसे त्याग पत्र देना पड़ता है, जिससे कि उसकी वैधता समाप्त हो जाती है और लोकतंत्र में जनता के समर्थन के बिना कोई भी नई सरकार नहीं बन सकती। यह केवल लोकतंत्र में ही संभव है कि चुनाव प्रक्रिया ही सरकार की वैधता पर मुहर लगाती है। इसके बाद जो है इसको हम डेमोक्रेसी को इंग्लिश में लिख देंगे। यहाँ पे अकाउंटेबल गवर्नमेंट जो है मैंने अभी अभी आपको पढ़ के बताया, वही चीज़ हो जाएगा, रिस्पॉन्सिबल भी वही हो जाएगा और जो है आपका लिगिमेट भी वही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है आपका नेक्स्ट जो है कुछ ऐसे कारकों पर चर्चा करना है उपभोक्ताओं का शोषण जिसमें होता है, ठीक है, तो वो फैक्टर्स बताने हैं जिसमें कंज्यूमर्स का एक्सप्लोइटेशन होता है। तो पहला होता है कुटिलता और भ्रष्टाचार, जमाखोरी, मिलावट, कालाबाजारी, कम वजन आदि के कारण उपभोक्ताओं का शोषण होता है। दूसरा है लापरवाही और झूठी सूचना, तो अस्पतालों में चिकित्सकों और सर्जनों और अन्य स्टाफ सदस्यों की लापरवाही और सरकारी कर्मचारी जो कार्यालयों में सरकारी अधिकारी होते हैं उनकी लापरवाही से उपभोक्ताओं का शोषण होता है। उसके अलावा शोषण होता है सीमित और गलत जानकारी से। उपभोक्ता को माल या उत्पाद के बारे में जो है सीमित या गलत जानकारी, सीमित मतलब कम से कम जानकारी और गलत भी जानकारी देते हैं, जिससे उपभोक्ता जो है गलत विकल्प चुन लेते हैं, जिससे उनका शोषण होता है। निरक्षर हैं तब भी उपभोक्ता शोषण का तब भी शिकार होते हैं जब उत्पाद के बारे में उनको पूरी जानकारी नहीं होती है। तो ये फैक्टर्स हैं जिसमें इसमें क्रुकनेस है जिस और करप्शन है, ठीक है, और उसमें negligence of and false information है और लिमिटेड एंड रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है और इलिटरेसी तो है ही। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई, वही चीज़ मैंने यहाँ पे समझाई है। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन जो आएंगे अब आपको यहाँ पे पांच अंकों के प्रश्न मिलेंगे और ठीक है, आपको दो में से कोई एक ही करना होगा और ऑप्शन आएगा इसमें। How did East India Company producer regular supply procure regular supply of cotton and silk textile from Indian weavers. तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारतीय बुनकरों से सूती और रेशमी कपड़ों की नियमित आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए क्या किया था, ये हमें बताना है। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा, ईस्ट ईस्ट इंडिया कंपनी ने प्रतिस्पर्धा खत्म करने, लागतों पर अंकुश लगाने और कपास और रेशम की बनी चीजों की नियमित आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए प्रबंध और नियंत्रण की एक नई व्यवस्था लागू कर दी और यह काम जो है कई चरणों में किया गया।
कंपनी ने कपड़ा व्यापार में सक्रिय कर्मचारियों और दलालों को खत्म कर दिया जो बीच के थे, इसको कर करके जो है इनको खत्म करके बुनकरों को जो है ज़्यादा प्रत्यक्ष नियंत्रण स्थापित करने की कोशिश की बुनकरों पर, ठीक है। अब वो जो बुनते थे, अब कंपनी ने बुनकरों पर निगरानी रखने के लिए क्या करा कि माल इकट्ठा करने और कपड़ों की गुणवत्ता जांचने के लिए वेतन गोभी वेतन भोगी कर्मचारी रख लिए थे जिनको गुमस्ता कहा जाता था। और कंपनी को माल बेचने वाले बुनकरों को अन्य खरीदारों के साथ कारोबार जो है कारोबार करने पर पाबंदी भी लगा दी इन्होंने। और एक बार काम का ऑर्डर मिलने पर बुनकरों को जो है कच्चा माल खरीदने के लिए कर्जा दे दिया जाता था, जो कर्जा लेते थे वो अपना बनाया हुआ माल जो है गुमस्ता को ही बेचते थे और उसे वे किसी अन्य व्यापारी को नहीं बेच सकते थे। तो ये सारे नियम जो है आप बता सकते हैं। पाँच नंबर का क्वेश्चन तो पाँच पॉइंट तो आपको लिखना है। पाँच नंबर का क्वेश्चन है ना, तो देखिए एक एक पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, चौथा पॉइंट और पाँच पॉइंट, कम से कम हमें पाँच पॉइंट तो लिखना है। इसी को मैंने इंग्लिश में भी लिखा है, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज है। आप जैसे ही आप चाहते हैं कि अगर pdf चाहिए, जैसे मैं बताया हूँ कि आंसर pdf के लिए आप इस वीडियो के एंड तक जाएंगे तो आपको आंसर pdf की लिंक दिखाई देगी, इस तरह से स्क्रीन पर आएगी। आप स्क्रीन पर जाकर के उस पर टच करेंगे तो आपका लिंक जो है खुल जाएगा, या फिर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जाकर के जो है आंसर प्राप्त कर सकते हैं। इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। तो यहाँ पर जो पूछा गया where and why is rail sorry where and why is rail transport the most convenient means of transportation. Rail परिवहन कहाँ तक अत्यधिक सुविधाजनक परिवहन साधन है तथा क्यों है, ये भी आपको बताना है। तो बहुत ही ईजी आंसर इसका। भारत में रेल परिवहन वस्तुओं तथा यात्रियों के परिवहन का मुख्य साधन है और रेल परिवहन जो उत्तरी मैदान में जो है परिवहन का सुविधाजनक साधन है। कहाँ का, वेयर का, तो यहाँ पे आ जाएगा रेल परिवहन कहाँ का, तो उत्तरी मैदान, ठीक है। उसके बाद जो है इसमें आप जो है क्योंकि इसका रीजन बताना है, क्यों है तो हमें बताना है। तो रेल यात्री तथा माल ढोने का मुख्य साधन है। सबसे पहली बात तो रेल जो है यात्री और माल ढोने का मुख्य साधन है। रेल परिवहन से कई तरह के कार्य जो एक साथ किए जा सकते हैं, जिसमें व्यापार भी कर सकते हैं, तीर्थ यात्रा वाले भी जा सकते हैं और उसमें माल की ढुलाई भी हो सकती है। उसके अलावा जो भारत में रेल देश की आर्थिक जो है विकास को बढ़ाती है और रेल भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा उपक्रम भी है और रेल जो है मैदानी क्षेत्र की उच्च जनसंख्या के अनुकूल परिवहन मानी जाती है। तो इस तरह से पांच पॉइंट में हमने समझा दिया। तो मैंने बताया था आपको पांच नंबर के पांच पॉइंट लिख देना, सीधी सीधी सी बात है। तो पहला क्वेश्चन आपको करना था कंप्लीट, ठीक है। इसमें से दोनों में से एक तो करना नहीं था कि हाँ एक ही करना था। देखो किसी एक का आपको आंसर देना था, ध्यान रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है आपको। तो हम एक दूसरा देख रहे हैं शायद लास्ट वाला। यहाँ पर जो है आपका इसमें हम इंग्लिश में भी इसको लिख देंगे तो rail is the main means of carrying passenger and goods और many types of work can be done simultaneously by rail transport like trade, pilgrim and transportation of goods. उसके बाद में railway in India increases the economic development of the country और railway is the largest Indian public sector undertaking. Rail rail is a mode of transport situated to the high population of the plains, जहाँ पर आपका प्लेन मैदान होता है वहाँ पे जो पॉपुलेशन होती है उसके लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल माना जाता है। और आपको दोनों तीनों में से एक करना है। तीसरा प्रश्न जो है state various functions political parties perform in democracy. तो लोकतंत्र में राजनीतिक दल जो है विभिन्न भूमिकाएं निभाते हैं, उनकी चर्चा करनी है। तो देखो राजनीतिक दल क्या क्या करते हैं, राजनीतिक दल जो है चुनाव लड़ते हैं और यह कोशिश करते हैं कि चुनाव में उनके ही उम्मीदवार जीतें। और राजनीतिक दल जो है देश में व्याप्त समस्याओं को जनता के सामने रख करके जनता में जागरूकता पैदा करते हैं। राजनीतिक दल जो है देश के कानून निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाते हैं। और राजनीतिक दल जो है मतदाताओं के समक्ष में छवि अच्छी बनाने के लिए, अपना अपना चरित्र अच्छा बनाने के लिए जनता की सुख सुविधाओं का ध्यान रखते हैं और उसके विभिन्न कार्य करते हैं।
राजनीतिक दल जो है चुनाव लड़ करके सरकार भी बनाते हैं अपनी, साथ ही साथ चुनाव में हारने वाले दल विपक्ष की भूमिका निभाते हैं और इस प्रकार जो है सरकार पर अंकुश रखते हैं, कंट्रोल रखते हैं। उसके अलावा राजनीतिक दल जो है जनता को अपने भाषण के माध्यम से सरकार की नीतियों के बारे में परिचित कराते हैं, जिससे जनता को राजनीति के बारे में जो है शिक्षा मिलती है। राजनीतिक दल जो है कल्याणकारी योजनाओं को जनता तक पहुंचाते हैं, उसका कार्य करते हैं और मतदाताओं मतदाताओं के समक्ष जो है विभिन्न नीतियों और कार्यक्रम को रखते हैं। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स है, इसमें से कोई भी पाँच पॉइंट जो आप लिख सकते हैं, पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो कोई भी हमको पाँच पॉइंट इसमें से ढंग से लिखने हैं, पाँच से छह पॉइंट आप लिख सकते हो। तो ये पॉलिटिकल पार्टीज क्या करते हैं, कॉन्टेस्ट इलेक्शन करते हैं और try to ensure their candidate win elections. और पॉलिटिकल पार्टी और क्या करते हैं, अवेयरनेस करते हैं पब्लिक के अंदर, ठीक है, उनके प्रॉब्लम्स को जो है, उनके प्रॉब्लम्स को जो सॉल्यूशंस के लिए, ठीक है। उसके अलावा पॉलिटिकल पार्टीज क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं लॉ मेकिंग में। उसके अलावा जो है पॉलिटिकल पार्टीज क्या करते हैं, वो करते हैं जो भी पब्लिक के लिए अच्छा हो सके, वो अपना इमेज जो है वो अपने छवि सुधारने के लिए वो पब्लिक के लिए कुछ ना कुछ अच्छा करने की कोशिश करते हैं। पॉलिटिकल पार्टी जो है इलेक्शन करवाती है और अपना जो है एक गवर्नमेंट बनाती है। उसके अलावा जो है पॉलिटिकल पार्टी जो लूज हो जाती है, जो हारती है, वो अपोजिशन का रोल निभाती है और वो कंट्रोल करती है अगले जो जीता हुआ गवर्नमेंट है उसको, क्योंकि वो अपनी मनमानी ना कर सके। पॉलिटिकल पार्टी और क्या करती है, वो पब्लिक को जो है इंट्रोड्यूस कराती है पॉलिटिकल पॉलिसीज क्या है गवर्नमेंट की, और उन वो अपने भाषण देते हैं लोगों के बीच में, जिससे जो है लोग जो है पॉलिटिकल एजुकेशन प्राप्त करते हैं। और पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो अपना काम करती हैं वेलफेयर स्कीम्स के अनुसार, जो पब्लिक के लिए वो विभिन्न पॉलिसी हो सकते हैं, विभिन्न प्रोग्राम हो सकते हैं, और वो वोटर्स को जो है मतलब अच्छे तरह से खुश रखना चाहती हैं और उनका काम भी है, कर्तव्य भी है ये। इसके बाद एक और प्रश्न इसमें पूछा गया, why are rulers rules and regulations required in the market place, give example. तो बाजार में नियमों और विनियमों की आवश्यकता क्यों पड़ती है, इसको उदाहरण सहित आपको समझाना है। तो सिंपल सा आंसर है इसका, बाजार में उपभोक्ता की सुरक्षा के लिए नियम और विनियम की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि अकेला उपभोक्ता जो है स्वयं को कमजोर स्थिति में पाता है। कोई भी आदमी अकेला जाता है बाजार करने तो वो जो है ज़्यादा बहस नहीं करता दुकानदार से, और खरीदा खरीदी गई वस्तु या सेवा के बारे में जब भी कोई शिकायत होती है तो विक्रेता जो बेचने वाला है वो सारा का सारा उत्तरदायित्व जो उसके ऊपर खरीदार के ऊपर डाल देता है कि तुमने देखा नहीं था, ये नहीं था, वो नहीं था, उस पर डालने का प्रयास करता है और बाजार में उसका शोषण कई रूपों में होता है। अगर हम एग्जाम्पल, क्योंकि इसमें आपको उदाहरण देना है तो एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पे जैसे हो सकता है कभी कभी जो है व्यापारी अनुचित व्यापार करने लग जाते हैं, जैसे दुकानदार उचित वजन से कम वजन तौल देते हैं, ठीक है, या व्यापारी से शुल्क को अलग से शुल्क जोड़ देते हैं, उनको पता भी नहीं, प्रिंट रेट हर कोई नहीं देखता है, और जिनका वर्णन पहले से नहीं किया जाता है, साथ ही साथ वो मिलावटी वस्तुएं भी दे देते हैं या फिर जो है आपका डैमेज माल भी दे देते हैं, दोषपूर्ण वस्तुएं भी दे देते हैं। उसके अलावा इसमें हम उदाहरण दे सकते हैं, उदाहरण के लिए कंपनी ने यह दावा किया कि माँ के दूध से ज़्यादा जो है हमारा उत्पाद अधिक बेहतर है, और कंपनी ने दूध का पाउडर शिशुओं के लिए पूरे विश्व में कई वर्षों तक बेचा। कई वर्षों के लगातार संघर्ष के बाद में कंपनी को यह स्वीकार करना पड़ा कि ये जो उसका जो दावा था वो झूठ है, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हैं इस आंसर में उदाहरण के साथ में। अब उस कंपनी का नाम मेंशन नहीं कर सकते, बस ये था और बाकी न्यूज़पेपर में ये मेंशन है। तो इस तरह से आप लिखोगे rules and regulations are required for protection of the consumer in the market place, ठीक है, ये चीज़ मेन है। रूल्स एंड रेगुलेशंस किसके लिए चाहिए, तो जो कंज्यूमर है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए मार्केट प्लेस में जब बाजार में जाता है तब। उसके एग्जाम्पल्स मैंने आपको बताया हिंदी में, वही चीज़ मैंने यहाँ पे इंग्लिश में लिखी है। उसके बाद में सातवां जो प्रश्न है इसमें आपका आ गया मैप वर्क। तो हम मैप देखते हैं और इस मैप में eastern west eastern and west Ghat बताना है आपको, यमुना रिवर बताना है और भाखड़ा डैम बताना है, टी प्रोड्यूसिंग स्टेट बताना है, केरला बताना है, ठीक है। पूर्वी तथा पश्चिमी तट, यमुना नदी, भाखड़ा बाँध और चाय उत्पादक राज्य और केरल। तो देखो सबसे पहले हम बात करते हैं और उसके बाद जो है आपका मैप आ जाएगा वर्ल्ड का, जिसमें आपको वियतनाम, रूस, इटली, अफगानिस्तान और बांग्लादेश। सबसे पहले भारत की बात करें तो यहाँ पर जो है ये आपका जो हरा कलर का है ये चाय उत्पादक राज्य है जो कि हिमाचल है आपका, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आंसर जो नंबर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ चाय उत्पादक राज्य जो चार नंबर अगर बात करें तो चार नंबर जो है ये चार नंबर का आंसर हो गया। ये भी चार नंबर जो है आपका इधर आपके ये भी आ जाएगा, कौन सा एरिया है आप आराम से जानते हो। और इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है इसमें एक आपका केरला भी होता था, वही बता देता हूँ। तो ये केरला भी जो है आपका चाय उत्पादक राज्य, ये भी चार का आंसर भी है और ये आपका पाँच का भी आंसर है क्योंकि ये केरल भी है, ठीक है। क्या है ये? केरल, केरल या केरला जो भी उसने लिखा है यहाँ क्वेश्चन में केरल, ठीक है। ये पांचवें का आंसर है। भाखड़ा नांगल बाँध कहाँ पर है? तो आपका ये है आपका एचपी में। तो यहाँ पर मैंने डॉट के हिसाब से ये रहा आपका भाखड़ा नांगल बाँध, ये थर्ड नंबर है, ठीक है, भाखड़ा नांगल बाँध। इसके बाद जो है आपका यमुना नदी, यमुना नदी आपका उत्तराखंड से होते हुए यूपी से बिहार होते हुए निकलती है। ये है आपका यमुना नदी जिसको हम लिख सकते हैं यमुना नदी, ठीक है। तो ये आपकी यमुना नदी हो गई, ये वाली है आपकी रेड लाइन जो है ना ये। इसके बाद जो है आपका लास्ट पार्ट बचा है इसमें पूर्वी तथा पश्चिमी घाट, यमुना नदी आपने दिखा दिया और ये रहा आपका पूर्वी तथा पश्चिमी घाट। तो ये दोनों के दोनों पूर्वी तथा पश्चिमी घाट हैं, ये भी एक नंबर है और ये भी आपका एक नंबर, ठीक है। तो ये हो गया आपका पूर्वी घाट और ये हो गया आपका पश्चिमी। इस तरह से आपका ये आंसर हो गया। अब इसके बाद में वर्ल्ड मैप की बात करें तो वर्ल्ड मैप में आपको मैं बता देता हूँ वियतनाम, रूस, इटली, अफगानिस्तान, बांग्लादेश। सबसे पहले ये जो आप रेड कलर में जो मैंने पूरा हाईलाइट किया हुआ है ये आपका रूस, ठीक है। रूस ये वाला नहीं है, रूस, ठीक है। और यहाँ पर जो है ये आप छोटा सा देख रहे हैं जो ये है बांग्लादेश। और यहीं पर मैंने ये छोटा सा एक मार्क किया हुआ है, ये आप देख रहे हैं वियतनाम। इसके अलावा और क्या है आपका इसमें, इटली है और अफगानिस्तान है। ये पूरा का पूरा जो आप देख रहे हैं, अगर मैं इसको बड़ा करूँ तो इस तरह से आप देख सकते हैं, ये जो एरिया है ये वियतनाम का है, ये छोटा सा जो भारत के नक्शे में है ये बांग्लादेश है, ठीक है। और वर्ल्ड मैप में जो ऊपर की तरफ है ये आपका रूस है, पूरा का पूरा आप देख रहे हैं जैसे। और यहाँ पर जो है ये इटली हो जाएगी आपकी, ये जो पार्ट है ये इटली का है, मैं छोटा करके भी दिखा दूंगा। ये है आपका, ये है इटली और यहाँ पर ये है आपका अफगानिस्तान।
तो इसको अब छोटा कर लेते हैं, अब आप सारा देख सकते हैं एक साथ में। तो ये है आपका वर्ल्ड मैप जिसका आंसर हमें देखना था। और इसके बाद जो है आपका ये पेपर पूरा खत्म होता है और जो है मैंने बता दिया आपको, आप डायरेक्ट जा सकते हैं। यहाँ पे आपको लिंक दे देता हूँ मैं, ये हो गया ए के एच आई एल और यहाँ पे फिर क्लासेस डॉट ऑनलाइन, इस पर जाकर के आप सीधे के सीधे जो है P D F, answer P D F के लिए देख सकते हैं। पूरा का pdf जो आपने देखा है ये आंसर के साथ में आपको Akhil classes dot online पे मिल जाएगा। तो आप अपना बोर्ड वहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं और वहाँ पर जो है सारे pdf जो भी अपलोड किए जा रहे हैं सारे pdf यहाँ पे मिल जाएंगे। इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें ताकि आपके आंसर सारे के सारे बनाए जाए और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें कि नेक्स्ट सब्जेक्ट आपका कौन सा बनाया जाए। शेयर करते रहें ताकि बच्चे सभी इसको देख करके कुछ ना कुछ सीखें।